Hello friends, business mantra YouTube channel पर आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से बिजनेस आइडियाज़, मोटिवेशन, मार्केटिंग और पब्लिसिटी के बारे में जानकारी देते हैं, जो नए उद्योग शुरू करने वालों के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। इस बार मैं जानकारी दे रही हूँ साबुन तैयार करना और उसकी मार्केटिंग व सेलिंग के बारे में। साबुन का उपयोग कपड़े धोने, नहाने और बर्तन धोने आदि के लिए होता है। यह एक डेली यूज़ वाला प्रोडक्ट है जिसका इस्तेमाल अमीर और गरीब सभी करते हैं। बाजार में कई किस्म के साबुन हैं, कई बड़ी बड़ी ब्रांडेड कंपनियां भी साबुन तैयार कर रही है। इसके बावजूद बाजार में नए नए साबुन लाॅंच होते हैं और वो बिकती भी है। साबुन तैयार करना एक रासायनिक उद्योग के अंतर्गत आता है, इसलिए इसके निर्माण से संबंधित जानकारी होना आवश्यक है। साबुन तैयार करने के लिए सिर्फ फार्मूला पढ़ लेने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि इसमें छोटी सी गलती से भी बड़ा नुकसान हो सकता है। साबुन तैयार करने का सही सही फार्मूला जानने के लिए किसी विशेषज्ञ से प्रशिक्षण लेना जरूरी है। साबुन बनाने का प्रशिक्षण सरकारी या गैर सरकारी संस्थाओं द्वारा दिया जाता है। कुछ संस्थाओं में प्रशिक्षण निःशुल्क होता है तो कुछ संस्थाओं में इसके लिए मामूली सी फीस ली जाती है। आप चाहे तो साबुन का बिजनेस शुरू करने के लिए किसी ऐसे कारीगर को रख सकते हैं जिसने इसका प्रशिक्षण लिया है और उसे रसायन संबंधित अच्छा नॉलेज है। साबुन का बिजनेस शुरू करने से पहले आपको तय करना है कि आप किस तरह का साबुन तैयार करना चाहते हैं, क्योंकि कपड़े धोने या नहाने के साबुन को बनाने का तरीका या फार्मूला अलग-अलग होता है। इसलिए सबसे पहले ये निश्चित कर ले कि आपको किस तरह के साबुन का निर्माण करना है। उसके बाद उसका एक अच्छा सा नाम रखें जो आगे चलकर आपका ब्रांड कहलाएगा। आइए अब जानते हैं साबुन तैयार करने के लिए लगने वाले सामग्री के बारे में। अनेक तरह के साबुन होते हैं, जैसे हर्बल साबुन, मेडिकेटेड साबुन, विभिन्न खुशबुओं वाले नहाने के साबुन और कपड़ा धोने का साबुन। प्रत्येक साबुन के निर्माण में इस्तेमाल होने वाला कच्चा माल लगभग एक सा ही होता है, बस अंतर होता है तो इस कच्चे माल की मात्रा में। साबुन तैयार करने के लिए उसमें इस्तेमाल होने वाले कच्चे माल में चर्बी, क्षार, कास्टिक सोडा, कास्टिक पोटास, नमक मुख्य होता है। अब इसमें साबुन की क्वालिटी और खुशबू के लिए सुगंधित द्रव्य और ब्रांड के हिसाब से चावल का तेल, नीम का तेल, सरसों का तेल, अरंडी का तेल, नारियल या मूंगफली आदि खाद्य तेल मिलाया जाता है। कच्चे माल के अलावा साबुन की टिकिया काटने के लिए कटाई machine, mixing machine, packing machine, soap crusher, brand printing machine, भट्टी आदि की आवश्यकता होती है। साबुन तैयार करने के लिए कच्चा माल और मशीन आदि मार्केट में मिल जाते हैं। इन सब के बारे में जानकारी प्रशिक्षण के दौरान दी जाती है। इसके अलावा कुछ ऑनलाइन ई कॉमर्स साइट है जो इस तरह के माल को ऑनलाइन बेच रही है। आप उन साइट पर जाकर भी इसकी जानकारी ले सकते हैं। इसका लिंक ब्लॉग में दिया गया है।
साबुन उद्योग को शुरू करने के लिए लगभग 10 लाख रुपए की आवश्यकता होगी। इस उद्योग के लिए बैंक लोन देती है, लेकिन उद्योग को शुरू करने के लिए 15 से 20 प्रतिशत अपने पास से लगाना ज़रूरी है। उसके बाद ही बैंक आपको लोन देगी। लोन के लिए किसी सीए से अपने उद्योग का पूरा प्रोजेक्ट तैयार करवा कर पेश करना होगा। प्रोडक्ट में लगने वाला कच्चा माल, मशीन, मजदूरी, जगह का किराया आदि, मासिक खर्च, वार्षिक खर्च और तैयार माल पर होने वाले प्रॉफिट को दर्शाना होता है। साबुन उद्योग से संबंधित प्रोडक्ट कैसे तैयार करें, यह भी ब्लॉग में दिया गया है। पावर टिप्स। सबसे पहले सरकार द्वारा निर्धारित नियमों का पालन करते हुए रासायनिक उद्योग के लिए मंजूरी ले, उद्योग रजिस्ट्रेशन करवाएं, कुशल और प्रशिक्षित मजदूरों को रखें। मार्केट में पहले से उपस्थित कंपनी से स्पर्धा करनी पड़ेगी। इसके लिए क्वालिटी, कीमत, आकर्षक पैकिंग और मार्केटिंग उनसे बेहतर हो। नई कंपनियां अपना मार्केट बनाने के लिए मार्केट में मौजूद कंपनी की तुलना में भाव कुछ कम रखती है या फिर नए नए ऑफर देकर ग्राहकों को आकर्षित करती है। बाजार में प्रतिदिन नए प्रोडक्ट लाॅंच होते हैं, उन पर निगाह रखें और अपने प्रोडक्ट को उनकी तुलना में बेहतर प्रस्तुत करें। सबसे ज़रूरी है धमाकेदार पब्लिसिटी। प्रोडक्ट की पब्लिसिटी सबसे अलग होने पर यह लोगों के मन में अपना अलग प्रभाव डालती है। सेलिब्रिटी द्वारा प्रोडक्ट की पब्लिसिटी को देखकर भी लोग आकर्षित होते हैं। शुरुआत में मार्केट बनाने के लिए डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर और होलसेलर को अच्छा मार्जिन दे, जिससे वो आपके प्रोडक्ट की मार्केटिंग जोर शोर से करे। फ्रेंड्स, आजकल हर्बल साबुन का चलन बहुत अधिक हो रहा है। इसके लिए आप एलोवेरा, बादाम, गुलाब, खीरा, चंदन, नीम आदि के हर्बल प्रोडक्ट तैयार करके अच्छा बिजनेस कर सकते हैं। कुछ घरेलू साबुन बनाने की विधि ब्लॉग में दी गई है। अपना नॉलेज बढ़ाने के लिए आप उन्हें भी पढ़ सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उन्हें भी साबुन उद्योग से संबंधित जानकारी मिल सके। सब्सक्राइब जरूर करें ताकि बिजनेस से संबंधित वीडियो आपको नियमित मिलते रहे। फिर मुलाकात होगी एक नए business mantra के साथ। नमस्कार।